So guys, welcome back to my channel, my name is Gerard and you are watching Gerard Gomes. So गाड़ी के बारे में बात करने से पहले मैं आज आ गया हूँ पीपीएस फोक्सवैगन पे, जो कि सिचुएटेड है एक्साइड कोलकाता में। सो अगर आपको कोई भी वीडब्ल्यू का गाड़ी चेकआउट करना है, आप ये शोरूम पे जरूर आ सकते हो। सारा कॉन्टैक्ट डिटेल्स मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा। सो गाइस, मेरे सामने आप देख रहे हो ये एक बहुत ही अनोखा गाड़ी है, अभी हाल ही में लॉन्च हुआ था फ्रॉम वीडब्ल्यू। ये आपका V W Taigun का स्पोर्ट जीटी वेरिएंट। अभी जीटी प्लस स्पोर्ट जो है वो आपको वन पॉइंट फाइव लीटर में अवेलेबल मिलेगा, बट ये जो आप देख रहे हो this is the one litre engine के साथ जो अभी स्पोर्ट लाइन मतलब जीटी लाइन जो इंट्रोड्यूस हुआ है फ्रॉम वीडब्ल्यू। अभी ये आपको सिर्फ वन लीटर इंजन के साथ ही मिलेगा, both in manual and in automatic. और ये आपका हाई लाइन वेरिएंट के ऊपर बेस किया है ये जो पर्टिकुलर आप जीटी लाइन आप देख रहे हो। अभी इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है that is around fourteen point zero eight lakhs. On road तकरीबन आपका सोलह लाख तक ये गाड़ी आपका आ जाएगा। आज मेरे चैनल पे गाइस मैं आपको फुल एक रिव्यू दे दूंगा, आपको इस गाड़ी में क्या क्या मिल जाता है and whether you should buy this car और नॉट, क्योंकि ये जो मतलब स्पोर्ट लाइन है, मतलब जीटी स्पोर्ट लाइन है, ये बहुत ही एक मतलब अट्रैक्टिव गाड़ी अभी आपको मिल जाएगा, क्योंकि इसमें फुल आपको gloss black elements and full black out आपको गाड़ी मिल जाएगा। अभी गाड़ी के चाबी के बारे में अगर बात करूँ गाइस, यहाँ पर आपको क्लासिक वीडब्ल्यू का की मिल जाता है। सो यहाँ पर आपको तीन बटन मिलता है गाड़ी लॉक करने के लिए, ये आपका बूट ओपन करने के लिए एंड ये आपका गाड़ी अनलॉक करने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो आपको फ्लिप की मिल जाता है एंड इसका जो सेकंड की है वो भी आपको सेम ही मिल जाता है। अभी इसके एक्सटीरियर के बारे में अगर बात करूँ गाइस, सामने जो पहला चीज आप नोटिस करेंगे वो है इसका फुल ब्लैक जो आपको ग्रिल मिल जाता है। सो यहाँ पर आपको कहीं भी क्रोम का एलिमेंट नहीं दिया गया है, सिर्फ आपका जो वीडब्ल्यू का लोगो है वो आपको क्रोम पे मिलता है। या इसका जो हेडलाइट्स है, हेडलाइट्स आपको टॉप मॉडल का जैसा ही मिलता है। सो ये आपका बाई फंक्शनल प्रोजेक्टर हेडलाइट्स आपको मिलेगा। ये आपका डमी है गाइस, यहाँ पर कुछ नहीं मिलता है। इंडिकेटर आपको यहाँ पर फुल एलईडीज में मिलता है एंड ऊपर आपको यहाँ पर डी आर एल दिया गया है। ये ऑब्वियसली एलईडी हेडलाइट्स है। नीचे आपको यहाँ पर हेलोजन में फॉग लैंप्स मिल जाता है जो कि आपको कॉर्नरिंग फंक्शन के साथ मिलता है। एंड इसका जो सामने का जो ग्रिल है आप देख सकते हो lower part of the front bumper, इसमें आपको full gloss gloss black element दिया गया है। सो ये जो कलर है, मतलब ये जो अभी स्कीम <laughs> मतलब वीडब्ल्यू ने इंट्रोड्यूस किया है विद this black element, काफी मुझे स्पोर्टी लगता है। अभी साइड में अगर हम लोग चले जाएंगे गाइस, साइड में आप देख सकते हो साइड प्रोफाइल कुछ ऐसा है taigun का। अभी और एक जो चेंज आप देखेंगे वो है इसके टायर्स पे। तो यहाँ पर आपको ये ग्लॉस ब्लैक अलॉय मिल जाता है, ये आपको सेवनटीन इंच में मिलेगा। टायर का जो प्रोफाइल आप देख सकते हो यहाँ पर two zero five fifty five R seventeen, so सत्रह इंची का टायर मिलेगा। काफी स्पोर्टी दिखने वाला एलॉयज आपको मिल जाता है। सामने आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है, बट इसमें कोई रेड ब्रेक कैलिपर्स आपको नहीं मिलता है, वो आपको जीटी प्लस स्पोर्ट में मिल जाएगा। ऑब्वियसली एक एसयूवी है, सो यहाँ पर आपको व्हील क्लैडिंग मिल जाता है गाड़ी पे। इंडिकेटर आपको यहाँ पर ओ आर वी एम्स पे मिलता है जो कि आपका ऑटो फोल्डेबल है। ग्लॉस ब्लैक में आपको ओ आर वी एम्स मिल जाता है। यहाँ पर आपको पार्ट क्रोम और पार्ट बॉडी कलर में डोर हैंडल्स दिया गया है। बी पिलर आपको मैट ब्लैक पे मिलता है। ऊपर आपको जो रूफ रेल है ये भी आपको मैट ब्लैक पे मिल जाता है। सो काफी एक स्पोर्टी एलिमेंट प्रोवाइड करता है ये। अभी ये तो हाईलाइन वेरिएंट के ऊपर बेस है, सो कोई भी आपको यहाँ पर सनरूफ नहीं मिलेगा, बट आपको एक ग्लॉस ब्लैक में शार्क फिन एंटेना दिया गया है। इसका जो रियर व्हील्स है गाइस, रियर व्हील्स में भी आपको सेम प्रोफाइल का ही टायर मिलता है, बट पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाता है, कोई भी डिस्क ट्रीटमेंट आपको नहीं मिलेगा। अभी coming to the rear profile of the car guys, rear profile का लुक मैं अभी आपको चेकआउट करवा देता हूँ, क्योंकि इसका जो लाइट है वो काफी स्पेशल है। So let me just show you to you right now. So चाबी डाल देते हैं गाइस अंदर एंड मैं अभी आपको चेकआउट करवा देता हूँ उसका जो लुक है।
So talking about the rear profile guys, यहाँ पर आप देख सकते हो आपको फुल कनेक्टेड टेल लैम्प्स मिल जाता है जो कि आपका एल ई डी सेटअप पे है। सो आपका जो पार्किंग लाइट और ब्रेक लाइट है वो आपका एल ई डी पे मिलता है, बट आपका जो टर्न इंडिकेटर्स और रिवर्स लाइट है वो आपका हैलोजन में मिलेगा। पीछे जो आप taigun का टी एस आई का बैजिंग देख रहे हो ये आपको फुल ब्लैक एलिमेंट में दिया गया है to give it a sporty appeal. पीछे आपको तीन पार्किंग सेंसर मिलता है गाइस, एक यहाँ पर है, एक आपको इस तरफ मिल जाएगा एंड एक आपको उस तरफ दिया गया है। इसका जो रिवर्स पार्किंग कैमरा है that is placed here, V W का बैजिंग है यहाँ पर। पीछे आपको इस गाड़ी में रियर वाइपर मिलेगा डिफॉगर के साथ, हाई माउंट स्टॉप लैम्प भी दिया गया है। एंड नीचे आप देख सकते हो lower part of the rear bumper है, ये भी आपको फुल ब्लैक कलर में फिनिश किया गया मिलेगा। बूट ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेलगेट ओपनर मिल जाता है। अभी जो taigun का खासियत है वो है कि इसमें आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो बूट लैम्प मिल जाता है हैलोजन फिनिश में, फर्स्ट एड का किट है। यहाँ पर आपको हुक मिल जाता है जैसे कि आप लोग देख सकते हो। थोड़ा सा लोडिंग लिप आपको मिलता है गाइस, ज्यादा आपको नहीं मिलेगा। सो भारी सामान रखने में आपको कोई दिक्कत इस गाड़ी में नहीं होगा। बूट स्पेस का जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा, आप देख के जरूर एक आइडिया बना सकते हो। सभी चलते हैं गाइस रियर सीट पे। रियर सीट पे जाने से पहले मैं इसका लाइट ये सब ऑफ कर देता हूँ guys. So let me just open the rear door and पीछे आप देख सकते हो यहाँ पर आपको फुल ब्लैक इंटीरियर मिल जाता है। लेदरेट फिनिश आपको यहाँ पर मिल जाता है विद डबल स्टिचिंग, काफी प्रीमियम है। पावर विंडो का स्विच है, सैटिन पे आपको डोर हैंडल मिल जाता है। नीचे आपको यहाँ पर एक बॉटल होल्डर मिल जाता है स्पीकर प्लेसमेंट के साथ। सीट्स आपको यहाँ पर काफी प्रीमियम मिलता है, फुल ब्लैक सीट्स आपको मिलता है with part fabric and part leatherette finish. ये पार्ट आपको लेदरेट मिलता है, ये आपका फैब्रिक है। पीछे आप देख सकते हो तीनों का तीनों हेडरेस्ट आपको एडजस्टेबल मिलेगा, so that is really good when it comes to safety. And seat का जो क्वालिटी है भाई वीडब्ल्यू का सीट से ऑब्वियसली आपको अच्छा खासा ही मिल जाएगा। सो, चलिए गाइस अभी बैठ जाते हैं अंदर। एंड इंटीरियर का लेग रूम अगर चेकआउट करेंगे guys, leg room for me is really good. This is this seat is adjusted to my driving position and मुझे कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है। अंडर थाई सपोर्ट भी काफी अच्छा है, उसमें भी कोई मुझे कंप्लेंट्स नहीं है। बीच में आपको यहाँ पर मिलेगा दो A C vents, two U S B type C charging ports and नीचे नहीं, यहाँ पर कोई पॉकेट आपको नहीं मिलता है गाइस। गाड़ी के चौड़ाई के बारे में अगर बात करूँ गाइस, तीन बंदे आराम से बैठ सकते हैं, कोई भी दिक्कत उसमें आपको नहीं होगा। अभी इसका जो छत है ये आपको फुल ब्लैक कलर में मिलेगा क्योंकि ऑब्वियसली जीटी स्पोर्ट वेरिएंट है, so obviously you get a sporty appeal in this car. यहाँ पर आपको मिलेगा एल ई डी में रीडिंग लैंप जो कि मतलब नॉर्मल आपको taigun पे भी मिलता है। अभी हेडरूम के बारे में अगर बात करूंगा, इस हेडरूम भाई काफी अच्छा, आप देख सकते हो, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है। मैं अगर रिलैक्स करके बैठूं ऐसे करके फिर भी मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। Seat से pretty comfortable at the back and seat का जो कुशनिंग है वो भी काफी अच्छा है। So it's a big thumbs up from my side guys. And ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको मिलेगा ग्रैब हैंडल हुक के साथ एंड यहाँ पर भी आपको सेम ट्रीटमेंट दिया गया है। तो चलिए गाइस अभी चलते हैं सामने। सामने आपको क्या क्या मिल जाता है स्पोर्ट जीटी वेरिएंट में, वो सामने जाकर अभी हम लोग देख लेते हैं। तो फ्रंट डोर अगर हम लोग ओपन करेंगे गाइस, मैं एक चीज आपको बोलना चाहता हूँ कि यहाँ पर आपको कोई रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलेगा क्योंकि इस गाड़ी में आपको पुश बटन स्टार्ट नहीं मिलता है, क्योंकि this is based on the highline variant. यहाँ पर भी इंटीरियर आपको फुल ब्लैक पे मिल जाता है। यहाँ पर आपको लेदरेट पे ट्रीटमेंट मिल जाता है डुअल स्टिचिंग के साथ। यहाँ पर आपको पावर विंडो का स्विचेस मिल जाता है, सिर्फ आपका driver side one touch up down है।
यहाँ पर आपका ओ आर वी एम का सब कंट्रोल्स है, सेंट्रल लॉकिंग का बटन यहाँ पर है एंड यहाँ पर आप देख सकते हो काफी प्रीमियम से ग्लॉस ब्लैक एलिमेंट दिया गया है। नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा एक बॉटल होल्डर, स्पीकर का प्लेसमेंट एंड स्पेस है यहाँ पर, आप यहाँ पर अपना फोन वॉलेट रख सकते हो एंड यहाँ पर आपको एक अम्ब्रेला होल्डर भी दिया गया है। सीट्स के बारे में अगर बात करूँ गाइस, यहाँ पर ऑब्वियसली भाई वीडब्ल्यू का सीट्स है, सो काफी स्पोर्टी सीट्स आपको मिल जाएगा इस गाड़ी पे डुअल एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हो पार्ट लेदरेट और पार्ट फैब्रिक पे आपको सीट्स मिलता है। ये पार्ट लेदरेट है, ये पार्ट फैब्रिक है। यहाँ पर आपको सीट हाइट एडजस्ट मिल जाता है, बैक रेस्ट एडजस्ट यहाँ पर दिया गया है जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो एंड यहाँ पर लीवर मिल जाता है आगे पीछे पुश करने के लिए। यहाँ पर आपको ये नॉब मिल जाता है गाइस। सो ऑब्वियसली आप लोगों को पता है जो लोग जर्मन गाड़ी चलाते हो, तो ये आपका ऑटो हेडलाइट्स के लिए है, ये आपका पार्किंग लाइट के लिए है एंड ये आपका फ्रंट हेडलाइट के लिए है। इसको एक बार पुल करेंगे आपका फॉग लाइट जल जाएगा और एक बार पुल करेंगे आपका रियर फॉग लाइट जल जाता है। सो ये कुछ फंक्शन है यहाँ पर। सभी चलते हैं गाइस, बैठ जाते हैं अंदर एंड इंटीरियर मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। So this is the interior of the car. So यहाँ पर पहला चीज जो आप नोटिस करेंगे गाइस वो है कि इसका जो इंटीरियर है वो आपको फुल ब्लैक कलर में मिलेगा। सो वो एक काफी प्रीमियम एलिमेंट अभी आपको मिल जाता है क्योंकि ऑब्वियसली स्पोर्ट वेरिएंट है। सो यहाँ पर स्पोर्टीनेस अपील बढ़ाने के लिए यहाँ पर आपको फुल ग्लॉस ब्लैक एलिमेंट दिया गया है, मतलब फुल ग्लॉस ब्लैक आपको डैशबोर्ड मिल जाता है। सो ये जो पार्ट आप देख रहे हो ये भाई फुल आपको ब्लैक कलर में मिलेगा। अभी इसका जो एक चीज कंप्लेंट है वो है कि इसमें आपको पी पी एफ करवाना पड़ेगा गाइस, क्योंकि ये बहुत जल्दी आपका फिंगरप्रिंट मैग्नेट होगा एंड यहाँ पर आपको बहुत सारा माइक्रो स्क्रैचेस भी मिल जाएगा। तो अगर आप ये गाड़ी खरीद रहे हो do P P F this whole place, मतलब ये पूरा आप पी पी एफ करवा लीजिए। यहाँ पर ग्लव बॉक्स अगर हम लोग देखेंगे गाइस, ग्लव बॉक्स में स्पेस अच्छा खासा है, उसमें आपको कोई भी कंप्लेंट्स नहीं होगा इस गाड़ी में। So that is a big thumbs up. अभी ये जो टच स्क्रीन है, ये टच स्क्रीन ऑन करने के लिए मुझे गाड़ी ऑन करना पड़ेगा। तो एक बार ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। सो, ये टच स्क्रीन अभी फायर अप हो जाएगा। सो फायर अप होने से पहले मैं अभी इसके इंटीरियर में आपको दिखा देता हूँ। सो, यहाँ पर आपको मिलेगा डुअल ए सी वेंट्स, यहाँ पर हैजर्ड लाइट का स्विच है, यहाँ पर आपको मिलेगा auto idle start stop system का बटन, ऑटो ए सी आपको मिल जाएगा गाइस इस वेरिएंट पे, जो कि आपका फुल टच कंट्रोल्स है। सो यहाँ पर ब्लोअर कंट्रोल है, टेम्परेचर कंट्रोल है। नीचे आप यहाँ पर देख सकते हो वायरलेस चार्जिंग पैड है, dual U S B type C का चार्जिंग पोर्ट है। अभी बात करते हैं गाइस टच स्क्रीन सिस्टम के बारे में। सो ऑब्वियसली भाई ये टच स्क्रीन सिस्टम आप लोगों को पता है काफी यहाँ पर आपको स्लिक टच स्क्रीन सिस्टम मिल जाता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। Wireless Android Auto Apple CarPlay आपको मिलेगा, यहाँ पर आपका फोन भी कनेक्ट कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, यहाँ पर आप म्यूजिक ये सब ऐड कर सकते हो, यहाँ पर आपको ऐप्स भी मिल जाता है, बहुत कुछ आप यहाँ से खरीद भी सकते हो। एंड इसका जो ट्रैक्शन कंट्रोल है वो आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। ये मुझे काफी एक अच्छा चीज लगता है। नॉर्मली गाड़ी में बटन रहता है, बट ये मतलब वीडब्ल्यू का एक खासियत है। यहाँ पर आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगा। इसका रिवर्स गियर भी एक बार देख लेते हैं गाइस, इसको पुश करके आपको देना पड़ता है reverse gear. This is a reverse parking camera, but कोई एडेप्टिव गाइडलाइंस आपको नहीं मिलेगा गाइस, आपको यहाँ पर मतलब नॉर्मल गाइडलाइंस मिल जाता है। So that is there. Twelve volt का एक सॉकेट है, यहाँ पर आपको मिलेगा manual hand brake, dual cup holders. यहाँ पर आपको लेदरेट फिनिश में आर्मरेस्ट मिल जाता है with some space on the inside and ये एडजस्टेबल नहीं है गाइस।
ऊपर आपको यहाँ पर एक frameless manual dimming I R V M मिलता है। ये आपको लगेगा ऑटो डिमिंग है, बट ये मैनुअल डिमिंग है गाइस। सो आप यहाँ से इसको डिम कर सकते हो। यहाँ पर आपको एल ई डी में रीडिंग लैम्प दिया गया है। वाइजर में आपको मिलेगा मिरर, बट कोई लाइट नहीं है। यहाँ पर आपको मिलेगा एक टिकट होल्डर, मिरर या लाइट आपको नहीं मिलेगा। स्टीयरिंग व्हील आप देख सकते हो फुल आपको लेदरेट फिनिश में मिलता है with this white stitching over here. काफी प्रीमियम स्टीयरिंग व्हील है, one of the best steering wheels in the segment है ये। वीडब्ल्यू का लोगो है, एयरबैग का सिंबल है। यहाँ पर आप देख सकते हो आपको आ, आपका जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। एंड यहाँ पर आपको सब कंट्रोल्स मिलेगा for the M I D over here. यहाँ पर आपको मिलेगा आपका इंडिकेटर का स्टॉक्स और यहाँ पर आपको मिलेगा आपका वाइपर का स्टॉक्स। ऑब्वियसली जर्मन गाड़ी है सो मतलब उल्टा रहता है। इसका जो स्टीयरिंग एडजस्ट है वो भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। सो इसको यहाँ पर आपको हाइट मतलब हाइट और रीच दोनों का आपको यहाँ पर एडजस्टमेंट मिल जाएगा। So that is really good. Coming to the interior guys, यहाँ पर आप देख सकते हो आपको यहाँ पर पार्ट डिजिटल और पार्ट एनालॉग में आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा। ये जो बीच में स्क्रीन है वो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। अगर आप व्यू दबाएंगे then यहाँ पर आप देख सकते हो ये चेंज होता है। एंड ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आप ये सब बटन के साथ स्क्रॉल कर सकते हो। इकोनॉमी, या आपका स्पीड इन डिजिटल, फिर आपका average speed, distance to empty, मतलब डिस्टेंस कितना डिस्टेंस आपने ट्रैवल किया, ट्रैवल टाइम, ये सब आपको यहाँ पर दिखा देगा। यहाँ पर आपका टाइम दिखा रहा है, this is your total odo reading, this is your outside temperature. So गाड़ी के विजिबिलिटी के बारे में अगर बात करूंगा, इस विजिबिलिटी भाई अच्छा ही आपको मिलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि this is an S U V after all. पीछे का भी विजिबिलिटी आपको अच्छा खासा ही मिल जाता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। साइड का भी विजिबिलिटी आपको बहुत ही अच्छा मिल जाता है। So in my opinion guys, ये जो गाड़ी है इसका जो इंटीरियर है काफी प्रीमियम है। एंड अगर आप आ, मतलब taigun पे जाना चाहते हो एंड अगर आपका बजट सिक्सटीन टू सेवनटीन लाख है, then आप जरूर ये आ, मतलब जीटी स्पोर्ट वेरिएंट पे आप जा सकते हो, क्योंकि इसमें आपको काफी स्पोर्टी सा इंटीरियर भी मिल जाता है। सो गाइस, अगर आपको इंटीरियर रिव्यू पसंद आया, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, because it will really help the video and also the channel. So guys, ये था मेरा detail review on the all new twenty twenty four V W Taigun G T Sport variant, जो कि आपका वन लीटर में अवेलेबल आपको किया गया है in both M T and in A T. So guys, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। एंड गाइज, जैसे कि मैंने मेरे इंटीरियर रिव्यू पे आपको बोला था कि अगर आपका बजट बिटवीन सिक्सटीन लैक्स है एंड अगर आपको एक स्पोर्टी से एस यू वी चाहिए and obviously five star rating भी चाहिए, then भाई आपको ये गाड़ी छोड़कर और कोई गाड़ी पे जाना नहीं चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली भाई वीडब्ल्यू का गाड़ी है, मतलब एकदम जबरदस्त आपको यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी मिल जाता है। एंड ऑब्वियसली टी एस I engine है भाई, तो परफॉर्मेंस के बारे में तो कोई भी इस गाड़ी में आपको शक होगा ही नहीं। So guys, this was my video for today. Channel पे सब्सक्राइब करना मत भूलिए एंड वीडियो का लाइक करना मत भूलिए। मैं मिलूंगा आपके साथ मैं नेक्स्ट वीडियो पे। टिल then, ciao.